अभी तक हमने यह जाना कि कैसे मानव की उत्पत्ति हुई, कैसे जीवों का विकास हुआ। अब यह समझेंगे कि मानव ने आज जिस मानव की बात करते हैं, यह इस आधुनिक युग में कैसे प्रवेश किया, इसका प्रारंभिक समय क्या था, इसका समाज क्या था, इसको हम जानेंगे। सबसे पहले मानव ने जब यह आदि मानव से मतलब ज्ञानी मानव बना, तब अपने भोजन की आवश्यकताओं के लिए जंगलों में घूमता रहता था और दूसरे जीवों या कंदमूल को खाकर जीवन यापन करता था। हम जानते हैं कि किसी भी जीव के जीने के लिए भोजन, जल की आवश्यकता होती है। इसको पूर्ति के लिए वे लोग दूसरे जीवों का शिकार करते होंगे, पेड़ों के पत्ते और फल, कंदमूल आदि खाते होंगे। इस तरह से दूसरे जीवों का शिकार करते होंगे और इसमें सबसे प्रमुख सहायक काम करता होगा। तो उस समय कौन सा औजार था, कौन सा हथियार था, तो उसके सबसे प्रमुख हथियार के रूप में आया पाषाण अर्थात पत्थर। सबसे मानव का जो सबसे प्राचीन अस्त्र है वह है पत्थर। पत्थर ही उसके लिए सब कुछ था, पत्थर से ही सारा काम करते थे। इसलिए आज की वीडियो जो रहेगा वह पाषाण युग से संबंधित रहेगा। और उसके बाद धातु युग आता है, जिसमें सबसे पहले मानव ने तांबा धातु की खोज किया। ठीक है, आज भी हम जानते हैं कि पाषाण अर्थात पत्थर की पूजा की जाती है तथा हिंदू लोग तांबे धातु को भी पवित्र मानते हैं, क्योंकि हम जानते हैं कि प्राचीन काल में यही हमारे लिए प्रमुख था। ठीक है, तो आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है और यदि आपको यह वीडियो अच्छा लग रहा है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर कर दीजिएगा। आपको pdf चाहिए तो इस टेलीग्राम को ज्वाइन कर वहां से आप pdf भी प्राप्त कर सकते हैं। पूरा इतिहास का वीडियो आपको मिलेगा, सब कुछ का वीडियो यहाँ पर उपलब्ध है। अब देखिए, हम इतिहास तो जानते हैं, इतिहास के तीन भाग हैं। ठीक है, क्योंकि इतिहास जो है हम लिखित साक्ष्य जहाँ से उपलब्ध होता है वहीं से इतिहास मानते हैं, और जहाँ लिखित साक्ष्य नहीं मिलते हैं, केवल और केवल साहित्यिक स्रोत के आधार पर हम उसकी गणना करते हैं, उसको कहते हैं पार्क इतिहास, पार्क ऐतिहासिक काल। इसमें चार खंड हैं, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नव पाषाण काल और tamra pashan kal. तथा अर्ध ऐतिहासिक काल उसको कहते हैं जिसमें लिखित तो मिले हैं परंतु वह लेखन आज के युग में नहीं पढ़ा जा सका, मतलब हम उस लेखन के बारे में कुछ भी हमें ज्ञात नहीं है।
और जहाँ से हमें ऐतिहासिक चीज़ की जानकारी वहाँ से मिलती है जहाँ साहित्यिक शास्त्र स्रोत भी उपलब्ध हैं, ठीक है। जैसे सिंधु सभ्यता, वहाँ से और जो जो भी चीज़ मिले हैं उसे हम साहित्यिक स्रोत के साथ साथ और पुरातात्विक साक्ष्य दोनों प्राप्त हुए हैं, तो उसको हम कहेंगे ऐतिहासिक काल, जिसे हम पढ़ सके और जिसे नहीं पढ़ा जा सके और साहित्यिक स्रोत मिला है, कुछ लिखा हुआ चीज़ मिला हुआ है, तो उसे अर्ध ऐतिहासिक काल कहा जाता है, ठीक है। तो हम सबसे पहले इसकी परिभाषा यहाँ पर लिख दिए हैं कि पार्क इतिहास क्या है। वह इतिहास जिसे मानव लिखना पढ़ना नहीं जानता था, केवल पुरातात्विक साक्ष्य मिले हैं, ठीक है। अब देखिएगा पाषाण युग। पाषाण युग इतिहास का वह काल है जिसमें मानव जीवन पत्थरों पर आधारित था, अर्थात पत्थर से ही शिकार करना, पत्थर की गुफा बनाना, शरण लेना, आग पैदा करना इत्यादि काम करते थे। इसके तीन भागों में बांटा गया, पाषाण युग को तीन भागों में बांटा गया, पूर्व पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नव पाषाण काल, ठीक है। और ऐसा माना जाता है कि ऑस्ट्रेलोपिथेकस द्वारा सबसे पहले पत्थर के औजार का उपयोग किए गए थे। ऑस्ट्रेलोपिथेकस जो है यह आदि मानव की एक प्रजाति है, ठीक है। अब देखते हैं पूर्व पाषाण काल के बारे में। पूर्व पाषाण काल 25 से 20 लाख बरस से लेकर के और 12 लाख बरस पहले तक, मतलब आज से 25 लाख बरस से लेकर के आज से 12,000 बरस तक के युग को हम पूरा पाषाण काल के नाम से जानते हैं। इसमें बहुत सारे अवशेष मिले, जैसे सोहन नदी जो कि सिंधु की एक छोटी सी सहायक नदी है, वेलन और नर्मदा नदी घाटी में प्राप्त हुए हैं। भोपाल के पास भीमबेटका जो है उसमें गुफा है एक, वह भी आकृति पूरा पाषाण काल से मिला हुआ है। तो पूरा पाषाण काल से प्रमुख आकृति जो हमें महत्वपूर्ण स्थल मिले हैं वे है पहलगांव जो कश्मीर में है, बेलन घाटी इलाहाबाद में है, भीमबेटका और आदमगढ़ मध्य प्रदेश में है, नेवसा अहमद अहमदनगर जो महाराष्ट्र में है, होंगसी, ये सभी प्रमुख स्थल पूर्व पाषाण काल के मिले हुए हैं, ठीक है। यह भीमबेटका का चित्र दिया गया है। अब पूरा पाषाण काल बहुत लंबा है, इसलिए इसे हम तीन भागों में बांटते हैं। प्रारंभिक या निम्न पूरा पाषाण काल जो 25 लाख वर्ष से लेकर के और पचास हजार वर्ष तक के काल को कहते हैं। उसके बाद मध्य पूरा पाषाण काल आता है जो 50 से चालीस हजार वर्ष के बीच में आता है, और उच्च पूरा पाषाण काल जो कि चालीस हजार से लेकर बारह हजार तक आता है। ऐसे माना जाता है कि पूरा पाषाण काल में ही आग की खोज हुई, ठीक है, लेकिन इसे लोगों ने सही उपयोग करना अभी नहीं जाना था, ठीक है, केवल आग को बचा कर रखते थे।
उसके बाद आता है मध्य पाषाण काल। मध्य पाषाण काल बारह हज़ार साल से लेकर दस हज़ार साल पहले तक को माना जाता है। इस युग को माइक्रोलिथ अथवा लघु पाषाण युग भी कहा जाता है। मध्य पाषाण काल का समय दस हज़ार ईस्वी पूर्व से लेकर चार हज़ार ईस्वी पूर्व तक माना जाता है, जिसका काल इस काल का विकास हुआ, ठीक है। ऐसे तो इसको बारह हज़ार साल से लेकर के दस हज़ार तक, लेकिन इसका क्रमिक जो मतलब चार हज़ार वर्ष तक का रहा है, ठीक है। इस अवधि में शिकारी मतलब शिकार करना, भोजन को इकट्ठा, शिकार के माध्यम से भोजन को इकट्ठा करना, पशुपालन शुरू हो गया था, ठीक है। और सबसे पहले मानव ने कुत्ता को पालतू बनाना शुरू कर दिया, ठीक है। अर्थात मध्य पाषाण काल जो है पूर्व पाषाण काल और नव पाषाण काल के बीच के छोटे से एक समय है, ठीक है। उसके बाद है नव पाषाण काल। नव पाषाण काल में जो लोग है पशुपालन करना शुरू कर दिए थे, कृषि करना शुरू कर दिए थे, अस्थायी होकर रहना भी शुरू कर दिए थे। जितने भी आविष्कार हुए हैं लगभग लगभग सभी का जो है खोज नव पाषाण काल में हुआ, जबकि केवल एक आग का आविष्कार जो है पूरा पाषाण काल में हुआ है। इस काल में मानव जल, सूर्य, आकाश, पृथ्वी, गाय, सर्प आदि की पूजा करते थे, मतलब प्रकृति की पूजा करते थे जो उसके लिए आवश्यक थी। आज भी इसकी पूजा होती है। इस काल में मानव ने सिंचाई करना भी सीख लिया था, मतलब कृषि करना शुरू कर दिया था तो सिंचाई भी करेगा, ठीक है। और अनाज को पकाने, कटाई पिटाई सब जितने भी काम है जो है चाक और पहिया का आविष्कार भी नवपाषाण काल में हुए हैं। इस काल में मानव कृषक और पशुपालक दोनों थे और इसके प्रमुख स्थल है मेहरगढ़, गुफाकरौल, बुर्जहोम, कोल्डिहवा, महादहा, चिरांद, हलूर, ये सभी स्थान जो है जहाँ से हमें जौ, गेहूँ, चावल, दलहन, चना, हरा चना जैसे फसल उगाने के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, ठीक है। अब देखिए पाषाण युग के बाद आता है tamra pashan kal, ठीक है। tamra pashan kal मतलब हम जानते हैं कि धातु में देखा जाए तो सबसे पहले मानव ने तांबे धातु की खोज किया, तो तांबा खोज हो जाने से पत्थर और तांबे दोनों का इस्तेमाल करने लगे मानव ने, इसलिए इस युग को tamra pashan kal कहा जाता है, ठीक है। और इसका समय जो है पैंतीस सौ से सात सौ ईस्वी पूर्व के बीच में माना जाता है, अर्थात हड़प्पा के समय तक जो है ताम्रपाषाण युग माना जाता है। एक हज़ार ईस्वी से लेकर ईस्वी सन की प्रारंभिक सदी तक प्रायद्वीपीय उच्च भाग में महापाषाणिक संस्कृति के लोग लोगों का समय माना जाता है। महापाषाणिक क्या होता है कि बड़े-बड़े पत्थरों को रख देते थे, ठीक है, कब्रों पर, जैसे यहाँ फिगर में देख रहे हैं। अब इसमें कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन को हम देख लेते हैं। उत्तर पूर्व पाषाण काल में मानव द्वारा उपयोग की जाने वाली गुफा अर्थात शैल का आश्रय का नाम बताइए, ठीक है, तो भीमबेटका हो जाएगा, एक नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। आग का आविष्कार किस युग में हुआ? तो पूरा पाषाण काल में हुआ, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है।
इसके बाद है पूरा पाषाण युग में मानव की जीविका का मुख्य आधार क्या था? तो इसका पूरा पाषाण काल की बात करता है, अर्थात शिकार करना, ठीक है। प्राचीन काल में मिट्टी के बर्तन का प्रयोग सर्वप्रथम किस युग में हुआ? तो नव पाषाण काल में हुआ, ये आंसर हो जाएगा। आदि मानव ने सबसे पहले क्या सीखा? तो जाहिर सी बात है आग लगाना सीखा, क्योंकि यह पूरा पाषाण काल की खोज है। इसके और भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पाषाण काल के कितने भागों में बांटा गया है? तीन भागों में बांटा गया है, पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, नव पाषाण काल, ठीक है। सबका समय भी यहाँ निर्धारित कर दिया गया है। तो ये सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन को आप नोट कर सकते हैं और लिख सकते हैं। Thank you. इसके बाद हम लोग कांस्य युग में चलेंगे और फिर शहरी सभ्यता की शुरुआत होती है। तांबा के साथ साथ जो है पाषाण और कांस्य युग की शुरुआत होती है, उसके अगले वीडियो में हम अध्ययन करेंगे। Thank you.